हेलो friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज मैं बनाने जा रही हूँ गोभी का टिक्का, जो बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड। अगर आपने कभी नहीं बनाया होगा तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर मैं एक गोभी लेकर के आई हूँ और इसका डंठल मैं अलग कर देती हूँ। तो यहाँ पर डंठल को अलग कर दी हूँ और इसकी एक एक फ्लावर हमें अलग कर लेना है। तो काफ़ी बड़ा है ये गोभी, तो इसका मैं आधा ही इस्तेमाल करूँगी। तो यहाँ पर मैं एक एक फ्लावर जितना मैं यूज करनी थी उतना मैं ले ली हूँ। तो मैं आधा गोभी का फ्लावर निकाल ली हूँ और आधा छोड़ दी हूँ। और यहाँ पर निकालने के बाद इसको हम अच्छी तरह से पहले साफ़ कर लेते हैं। तो यहाँ पर साफ़ कर लिए हैं फ्रेंड। एक पतीला में यहाँ पर पानी बैठा दी हूँ इंडक्शन पे और उसमें हम एक चम्मच डाल रहे हैं विनीगर। आप लेमन जूस भी डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल रहे हैं। इस गोभी को हमें इसके अंदर थोड़ा सा ब्लांच करनी है, तो इसको हम पाँच मिनट के लिए इस पानी में पकाएंगे और पाँच मिनट जैसी हो जाएगा हम यहाँ पर इंडक्शन बंद कर देंगे। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो गई है। पाँच मिनट के लिए मैं इसको बॉईल कर ली हूँ पानी में। इससे क्या होता है, कीड़े मकोड़े जो होते हैं वो निकल जाते हैं। गोभी में ज़्यादातर कीड़े मकोड़े होते ही हैं फ्रेंड, तो ऐसे तो इसमें नहीं था, साफ़ सुथरा था, लेकिन फिर भी मैं ब्लांच कर ली हूँ। उसके बाद मैं थोड़ा सा अदरक और लहसुन ले ली हूँ, उसको हमें पीस करके पेस्ट बना लेनी है। आप चाहें तो मार्केट वाला भी यूज कर सकते हैं, बट घर वाला के फ्लेवर अलग ही आती है। तो मैं यहाँ पर घर वाला ही बनाई हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको मैं एक कटोरी में निकाल लेती हूँ। और यहाँ पर एक जार में मैं एक छोटा टमाटर डाल रही हूँ कटा हुआ, एक टुकड़ा अदरक का और एक हरी मिर्च और एक मुट्ठी में धनिया का पत्ता और एक चम्मच के जितना मैं आमचूर पाउडर डाल रही हूँ। उसके बाद मैं काला नमक डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग, इससे काफ़ी टेस्टी बनता है। और इसको हमें पानी की जगह दही डालना है, तो मैं दो तीन चम्मच के जितना दही डाल दी हूँ और इसको हमें पीस लेना है। तो यहाँ पर ये देखिए चटनी बन करके हमारी तैयार हो गई है। अब यहाँ पर मैं एक तड़का पैन बैठा ली हूँ और इसमें मैं दो बड़ा चम्मच सरसों तेल डाली हूँ। उसके बाद हम एक चम्मच भर के यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल देते हैं। और यहाँ पर मैं दही ले ली थी, आधा लीटर का एक पैकेट था फ्रेंड। उसको मैं इस तरह से कपड़ा में रख करके छोड़ दी थी पूरे दिन के लिए। तो सुबह मैं इस तरह से छोड़ दी थी और इस शाम में बना रही हूँ। इसका पानी देखिए जितना था वो निकल गया है। तो ये सूखा हुआ दही है, ड्राई दही हमारी हो गई। उसके बाद यहाँ पर मैं चना के सत्तू ले रही हूँ दो बड़ा चम्मच। आप इसके जगह पर भुना हुआ बेसन पाउडर भी ले सकते हैं। एक चम्मच कसूरी मेथी डाल दी हूँ रोस्ट करके, थोड़ा सा क्रश करके। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दूंगी इसमें।
और स्वाद के अनुसार काला नमक इसमें मैं डाल रही हूँ, इससे काफ़ी टेस्ट अच्छा आता है टिक्का में। और एक नींबू को मैं इस तरह से दो टुकड़ों में कट कर ली हूँ, उसका भी जूस मैं निकाल करके इसके अंदर डाल दूँगी, डायरेक्ट डाल रही हूँ। तो यहाँ पर मैं जूस डाल दी हूँ। और जो छिलका बचा उसको आप फेंके नहीं, इसको मैं एक डब्बा में डाल करके रखती हूँ और नमक डाल के काफ़ी अच्छा अचार बन करके तैयार हो जाता है। अब जो तेल हमारा था हल्दी वाला, उसको हम डाल दे रहे हैं इसके अंदर। और एक छोटा चम्मच के जितना मैं काली मिर्च पाउडर यूज कर रही हूँ, मार्केट वाला आप चाहें तो घर वाला भी डाल सकते हैं, ताज़ी फ्रेश। थोड़ा सा मैं चिली फ्लेक्स भी डाली हूँ जो रिकॉर्ड नहीं हुआ। एक चम्मच यहाँ पर जो अदरक लहसुन पेस्ट में पीसी थी ना, उसको मैं डाल दे रही हूँ। और एक चम्मच मैं यहाँ पर जीरा को हल्का सा रोस्ट कर ली थी, उसको हमें कूट लेनी है और कूट करके उसको भी हमें डाल देनी है। तो यहाँ पर मैं जीरा को हल्का रोस्ट कर ली हूँ और एक कूट ले रही हूँ, उसको भी हम डाल देते हैं। उसको बाद हमें इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेनी है सारे मसाले को। और जो गोभी था वो ठंडी हो गई है, तो इसको ठंडी करने के बाद ही डालें इस मसाले के अंदर। अच्छी तरह से इसको लपेट देनी है मसाले में। तो कोटिंग हो गई है मसाला का। और इसमें मैं एक स्मोकिंग फ्लेवर दूंगी, तो इसमें एक थोड़ा सा छोटा टुकड़ा मैं डाल रही हूँ सिल्वर फॉइल को। और एक चारकोल का टुकड़ा मैं ले ली हूँ, कोयला है, उसको जला करके मैं इस बीच में रख दी हूँ। और थोड़ा सा मैं यहाँ पर घी डाल करके इसको ढक दूंगी दो से तीन मिनट के लिए। इसका स्मोकिंग फ्लेवर आ जाएगा, तंदूर वाला फ्लेवर आ जाएगा इसके अंदर। तो एक दो मिनट के बाद इसको मैं हटा दे रही हूँ, इसके अंदर चला जाएगा तंदूर का फ्लेवर जो भी होगा वो। इसको मैं ढक देती हूँ पाँच मिनट के लिए ताकि मसाला अच्छी तरह से सेट हो जाए। और इसको मैं हटा देती हूँ कोयला को। तो यहाँ पर देखिए चार पाँच मिनट के बाद मैं ढक्कन हटा लेती हूँ, इसको भी निकाल देती हूँ। एक बार मैं इसको इस तरह से मिक्स कर लेती हूँ। और यहाँ पर मैं गैस पर बना रही हूँ फ्रेंड, तो मैं यहाँ पर जो भरता वगैरह बनाने वाला स्टैंड आता है उसको मैं लगा दी हूँ गैस पे और उसी के ऊपर ये सारे गोभी को मैं रख दे रही हूँ। तो यहाँ पर जितना एक बार मैं आया मैं इस तरह से डाल दी हूँ और फ्लेम को मैं लो करके छोड़ दे रही हूँ। इसको हमें उलटते पलटते इसी तरह से सेक लेना है। तो आपके पास कोयला है तो कोयला पर भी सेक सकते हैं। मैं यहाँ पर इस तरह से सेक रही हूँ। तो अगर आप गोभी का टिक्का नहीं खाए होंगे तो एक बार ज़रूर इस तरह से बना करके देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए जो तैयार हो गया उसको मैं निकालती जा रही हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से देखिए सारा हमारा गोभी का टिक्का बन गया है। और यहाँ पर जो चटनी मैं बनाई थी वो भी हमारा रेडी है खाने के लिए फ्रेंड। आप चाहें तो इस टिक्का के ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर भी चटपटा के लिए डाल सकते हैं।
या तो आप ऐसा खाना चाहते हैं तो ऐसे ही खा सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी फ्रेंड कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो के एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कीजिएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं चाट मसाला ऊपर से डाल दे रही हूँ। और यहाँ पर चटनी लगा कर खाने के लिए बिल्कुल रेडी है फ्रेंड। तब हम लोग जा रहे हैं इसको खाने। तो यहाँ पर हम लोग जब तक खा रहे हैं तब तक बेटी चली गई थी चाय बनाने। उसको बहुत शौक करता है चाय बनाने के लिए सीखने का। मैं तो मना करती हूँ अभी, लेकिन ज़्यादा जिद कर रही थी तो पापा बोले बनाने दो, कोई नहीं। तो यहाँ पर देखिए चाय बना करके लेकर आ गई है। इसको बहुत शौक रहता है चाय बनाने का। यहाँ पर सबके लिए चाय लेकर के आई है और पिला रही है, खुद भी पी रही है। अभी सबका सर्दी जुकाम हो रखा है तो बच्चे को भी थोड़ा दे देती हूँ चाय। ऐसे तो बच्चे नहीं पीते हैं, लेकिन अदरक वगैरह डाल करके बनाती हूँ, दे देती हूँ उन लोग को भी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।